अगस्त को अमारे रिलीज हो रहे हैं संगरश्टू जो की सबसे बड़ी फिल्म है इंडूस्ट्री की उससे पहले एक और मेरी फिल्म आएगी 18 अगस्त को भारत भाग के विधाता जिसमें चिंटु जी हैं पहुण जी के साथ हाली मैंने किया था जीओ मेरी जान नवसक्यार मैं किशन कुमार हूँ और आप देख रहे हैं अपना हूड मेरे साथ जो सक्सियत बैठे हैं आप इन्हें अभिनेता बिनित बिसाल जी के नाम से जानते हैं संदार फिल्मे करते हैं और अपने दमदार काम के लिए जाने जाते हैं मेरे साथ बैठे हैं खास वाच इस फिल्म को लेकर मैं ही नहीं लगबग इंडस्टी के बहुत सारे लोग उत्साहित हैं और दर्शक भी काफे उत्साहित है जहां तक मैं कभी अपने गाउव जाता हूँ तो दर्शकों से रुबरु होता हूँ तो दर्शकों से यह सुनने को मिलता है कि वो मतलब बेचे ही ही है उनके अंदर कि कभ ये फिल्म रिलीज हो और हम सिनेमा घर तक जा कर देखें जैसा कि इस समय सिनेमा हुल का हाल तो खस्ता चली रहा है पहले के पेक्षा लेकिन इस फिल्म से हम लोगों उमीद कर रहे हैं कि दर्शक खींचेंगे सर फिल्मों को देखने के लिए अब दर्शक सिनेमा घरों तक आ रहे हैं एक अच्छी ख़बर है केसारी जी की फिल्म फरिस्ता रिलीज हुई थी अभी पडोसन रिलीज हुई है और भी कई सारी फिल्में भोसपुरी की हैं जिनको देखने के लिए दर्शक सिनेमा घरों में सिनेमा की थोड़ी बहुत इस्तिती खराब होई और अब जब जागरुख हुए है फिर से दर्शक जा रहे हैं तो यह हमारे लिए बहुत अची ख़बर है हम दर्शकों का शक्रोजार है इसके लिए कौन-कौन सी फिल्में हैं जो आ रही हैं दर्शकों के बीच? जी फिल्में हैं और किन किन कलाकारों के साथ फिल्में आ रही हैं और करता भी रहा रहा हूं और रिबिर भी होता हाँ लगतार काम उनके साथ करते जिक्षारी भाई हुए हैं पवण जी के साथ हाली मैंने किया था जीओ मेरी जान और तिंटु भाई हैं कल्लू जी के साथ तीन फिल्में हैं हमारी कसमे वादे, विद्या पीठ और राम अब राम, रितिश भाई के साथ है तीन-चार फिल्में, अभी जो हाली में रिलीज भी हुई है साक्षिशंकर, भी फोरी उने बनाया था इसको, तो फिल्में कंटिनुट लग चली रहा है, एक कलकार जो भीड सिनमा घरों में लगाए, बदलाओ क्या कहेंगे, स्टूरी, कंटेंट हमारा अच्छा हो, और प्रिजेंटिशन उसका अच्छा हो, मेकिंग अच्छी हो, तो दर्शक देखेंगे उसको, डिपेंट करता है कि आप पूड़क क्या त्यार करा रहे हैं, अच्छा जी, साइद उन्हों जनकारी नहीं हो, एक सवाल का जबाब दे करके उनकी संका को दूर कर दिए, लोग कहते हैं कि बिनित बिसाल साउथ का अक्टर है, कहां कि रहने वाले हैं, प्रोपर बता देए, यह जब मैंने मेरी पहली फिल्म आई थी, दबंग सरकार, तो यह लोग जारी जिले में आता है, अभिनेता सब को बनना है लेकिन ट्रेनिंग किसी को नहीं लेनी है क्योंकि सब को परदे पे आना है टिकने वालों में से संख्या काफी कम है टिकने वाले कलाकारों में हमारे विनित विशाल साहब है मेरे साथ है प्रोपर ट्रेंड एक्टर्स में से हैं जिन लोगों को लगत अपने करना सबसे कठिन का है, और लोग इसको आसान समझ लेते हैं, वो जो इसकी गहराईयों को नहीं समझते हैं, यह उनके लिए है, यह भरा मोव पाल कर रखे हैं, और जो वाकई अक्टर बनना चाहते हैं, वो प्रॉपर ट्रेनिंग लेके ही आते हैं, और इसकी यह स्किल है एक, और इसकील जो है, वो सीखी जाती है, तो आप अगर विनेता बनना चाहते हैं, तो इसको सीखिए, ट्रेनिंग लेके प्रॉपर, फिर आएए, फिर आएंगे तो आप ठिके हैंगे, और जो काम करने आ रहे हैं, सरलता पुरुबक करेंगे, दर्शक भी आपको किया जाएगा, याद इसलिए किया जाएगा, क्यों की फिल्म बड़ी है, पोडूसर बड़े हैं, कमपनी बड़ी है, और उस फिल्म के मुख्य नायाग खेसारी लाल यादो हैं, जब खेसारी जी कोई फिल्म करते हैं, तो वैसे भी फिल्म थोड़ी सी अलग और सांदार लेकिन उस फिल्म को बड़ी फिल्म बनाने में एक बड़ा सयोग अगर किया है तो बिनित विसाल साहब ने किया है उस फिल्म के मुखे खलनायक में से हैं और एक ऐसे अभिने को इन्हों ने एक ऐसे चरीतर को जीवन्त किया है जिसे लंबे अर्से तक सिनेमा घर से निकलने वाले दर्सक याद करेंगे तो बिनित विशाल साहब उन कलाकारों में से हैं ऐसे कलाकार को धेर सरा प्यार दीजिए जे भी लोग देख सुन रहल भाब हुजपुरिया दर्सक को करा के अपना भासा में काकुश कहब बहुत धन्यवाद आप सबन के कि आप लोग हमारी फिल्में रूरलिन देखे नहीं हैं पसंद करें नहीं आगे भी फिल्म आवे आलवा जैसे जिसमें हमने नाम लिया है संगर्ष्टू बारत भाग विदाता जिसे तमाम फिल्में जिसे अब भी हम लोग सेट पर हैं अक्ष फिल्मों को पर्मोट करें और देखें आशिरवाद दें शले ये थे विनिद विशाल साब सांदार फिल्में कर रहे हैं बहुत सारी फिल्में लेकर आ रहे हैं इनका कहना है कि कंटेंट अगर बढ़िया होगा तो किसी भी सिनमा घर में फिल्म चलेगी चाहें दर्सक जिस वीडियो में मिलवाएंगे किसी और से हुस्कार धन्यवाद